Chapter 10 DEVELOPMENT VOF CIVILISATION का सॉल्यूशन करेंगे हम इस वीडियो में। डियर स्टूडेंट्स, चैनल पर math, science, social science, Hindi, Sanskrit सभी सब्जेक्ट के वीडियो अवेलेबल हैं, तो आप एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं सभी सब्जेक्ट का लिंक आपको दे दूंगा। तो शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले टिक द करेक्ट ऑप्शन है, हमने ऑप्शन में से देखना है कौन सा ठीक है, फिर उसको टिक करना है। और हम इसको सिर्फ आंसर नहीं बताएंगे, इसको अच्छे से समझ के करेंगे। The first Indus valley site discovered was, जो इंडस वैली साइट थी यानी कि इंडस वैली जो सिविलाइजेशन थी उसकी सबसे जो पहली जगह वो कौन सी खोजी गई? हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, लोथल या कालीबंगा। तो इसका आंसर आएगा भाई हड़प्पा। ठीक है, हड़प्पा वो जगह थी जो, अ, सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन की खोजी गई थी और इसी के नाम से, अ, हड़प्पा के नाम से ही इंडस वैली सिविलाइजेशन का दूसरा नाम क्या है, हड़प्पा कल्चर भी कहते हैं इसको, या हड़प्पा, अ, सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। सेकंड है the Indus people used cloth made of, जो इंडस पीपल थे, जो, अ, इंडस सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो कैसे कपड़े पहनते थे, किस चीज़ के कपड़े पहनते थे? नायलॉन के, वूल के, जूट के या कॉटन के। क्योंकि कॉटन की खेती होती थी, कपास की खेती होती थी, इसलिए वो कॉटन के कपड़े वो पहनते थे। ठीक है, थर्ड है the Harappan terracotta pottery was, जो हड़प्पा के जो लोग थे वो टेराकोटा की प-, अ, पोटरी बनाते थे। टेराकोटा भी एक तरह की क्या होती है अभी मिट्टी होती है, उसकी पोटरी बनाते थे, बर्तन वगैरह बनाते थे। तो वो किस रंग के होते थे, कैसे होते थे वो? अनपेंटेड, ग्लेज्ड, अनबेक्ड या रेड ब्राउन। तो ये जो मिट्टी होती है टेराकोटा, ये रेड ब्राउन कलर की होती है, तो वो बर्तन भी रेड ब्राउन कलर के होते थे। फोर्थ है the granary was the store house of, जो ग्रे, अ, जो हड़प्पा में जो ग्रेनरी मिली है, ठीक है, इस हड़प्पा सिविलाइजेशन में जो ग्रेनरी मिली है वो उसमें क्या रखा जाता था? मीट, स्ट्रॉ, कॉटन या वीट। तो उसमें अनाज रखा जाता था, यानी कि गेहूं रखी जाती थी, वीट रखा जाता था। फिफ्थ है the discovery of the remains of a dockyard at Lothal prove that the people of Indus valley had. जो लोथल एक जगह है, ठीक है, हड़प्पा सिविलाइजेशन में का ही एक शहर है ये, उसमें हमें एक डॉकयार्ड मिला है, यानी कि डॉकयार्ड होता है जहाँ पे जहाज़ बनाए जाते हैं। तो इससे हमें क्या पता लगता है, इस सिविलाइजेशन इंडस वैली के बारे में क्या पता लगता है, वहाँ के लोगों के बारे में क्या पता लगता है? International trade relation, expertise in ship building, flourishing trade within India and organised naval force. तो इससे हमें पता लगता है क्योंकि शिप थे, बड़े-बड़े जहाज़ बनते थे, इसका मतलब कि जो हड़प्पा के जो लोग थे वो विदेशों के साथ भी व्यापार करते थे। आपने लेसन में भी पढ़ा होगा। तो इसका आ जाएगा इंटरनेशनल ट्रेड रिलेशन। जो हड़प्पा की सिविलाइजेशन थी उसके लोगों की भाई बाहर के, जैसे कि मिस्र हो, इजिप्ट हो गया, ठीक है, ऐसे बाहर के देशों के साथ क्या थे, ट्रेड रिलेशन थे, व्यापारिक संबंध थे।
नेक्स्ट इसका बी पार्ट है filling the blanks. Dash of human society lead to foundation of civilization. Human society की किस चीज़ ने CIVILISATION की नींव रखी, फाउंडेशन रखी, तो इसका आएगा एवोल्यूशन या डेवलपमेंट भी आ सकती है। एवोल्यूशन और डेवलपमेंट बात एक ही है, ठीक है। जब ह्यूमन सोसाइटी की डेवलपमेंट हुई या एवोल्यूशन हुआ तो फिर क्या बनी भाई, CIVILISATION बनी। सेकंड है the great bath had well planned. जो ग्रेट बाथ मिला है हड़प्पा, उसमें हड़प्पा CIVILISATION में, उसमें क्या सा सिस्टम था भाई, उसमें बहुत ही वेल प्लान्ड ड्रेनेज सिस्टम था, वेल प्लान्ड वाटर सप्लाई और वेल प्लान्ड ड्रेनेज सिस्टम था उसमें। The people of Indus valley were expert in, जो इंडस वैली के जो पीपल थे वो किस चीज़ में एक्सपर्ट थे, वो एक्सपर्ट थे भाई टेराकोटा, टेराकोटा टॉयज़ बनाने में, मिट्टी के बर्तन और मिट्टी के खिलौने बनाने में, और स्कल्पचर्स ऑफ एनिमल, एनिमल की मूर्तियाँ बनाने में वो क्या थे, एक्सपर्ट थे। Dash are the main source of information about the religious belief of the Indus people. जो इंडस पीपल का जो रिलीजियस बिलीफ था, यानी कि जो वो किस चीज़ को मानते थे, किसकी पूजा करते थे, उसका हमें कैसे पता लगा, तो हमें पता लगा है सील से, ठीक है। सील यानी कि जो मोहरें मिली हैं उनमें या तो देवी देवताओं के चित्र होते थे या फिर पशु पक्षियों के चित्र होते थे, तो उससे हमें पता लग गया कि भाई वो लोग इनको मानते थे, इनकी पूजा करते थे। Dash was the male god worshipped by the Indus people. जो इंडस के पीपल थे वो कौन सा मेल किस, किस मेल गॉड की वो पूजा करते थे, तो इसका आंसर आएगा भाई शिवा, ठीक है, शिव की करते थे, जिसको पशुपति भी कहते हैं, ठीक है। सी पार्ट है इसका ट्रू, स्टेट ट्रू और false for the following statement. True और फॉल्स बताना है। The cities were well plan in the Harappan culture. Harappan culture में जो सिटीज़ थी, शहर थे, वो वेल प्लान थे, तो इसका बिल्कुल ठीक है, वेल प्लान ही सिटी थी वो, तो ट्रू आ जाएगा इसका। The citadel was consider the central part of the city. जो शहर का जो बिल्कुल सेंट्रल पार्ट था वो सिटाडेल था, तो ये भी बिल्कुल ठीक है, इसका भी आ जाएगा ट्रू, ठीक है। Pottery was not a popular industry in Harappan culture. जो पोट्री थी वो एक पॉपुलर इंडस्ट्री नहीं थी हड़प्पन कल्चर में, तो हड़प्पन जो कलर, कल्चर था उसमें पोट्री खूब बनती थी, तो इसका आ जाएगा फिर फॉल्स, और इसने कहा है कि नॉट, ठीक है। People of Indus valley worship the neem tree. जो पीपल ऑफ इंडस वैली के थे वो क्या करते थे, नीम के पेड़ की पूजा करते थे? नहीं, वो नीम के पेड़ की नहीं, वो पीपल के पेड़ की पूजा करते थे, तो इसका आ जाएगा भाई फॉल्स, ठीक है। Mohenjodaro was rebuilt nine times at the same site. जो मोहनजोदाड़ो जो शहर था वो एक ही जगह पर कितनी बार बसाया गया था, दोबारा दोबारा कितनी बार बसाया गया था, नौ बार बसाया गया था, तो ये बात बिल्कुल सही है, हमने लेसन में भी पढ़ा था, तो ये आ जाएगा हमारा ट्रू।
तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।